Informa तिल्ट्ट ने कुछ ग्टा मित्रोः, अगे आपडे जो ये इक नव चिप्टर् ये जे, इन्डेक्स प्रोपर्टीश जोगिए? इस वेरे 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 मोस्त प्रोट जेवरे जो पोरेवर जुट्टर्ट्र एक हमुटिए नाउ, स्प्रोपर्टिज नहीं पेला जोए है अपने इंडेक्स प्रोपर्टिज को जो भी dari principle टुरू ञार्परीश मा यह ए कंशिटेनीरिक sत्र गया होए क। स pessoa चोम्पर्शिपूसी डिर supports 중요DER प्रेटि यह स्प्रेश only ग्रेक्षे ने इल्ले मित्रों कॉंपाइक्षान अने कॉंसोलेडेशन बनने आवे एने केवाई कॉंपरसिबिलिटी एल्ले आगनाजी आपड़ा बद्धा चेक्टर छे आना पर्माने जाओसे त्यार आपड़ा इंडेक्स प्रपर्पर्टी पनेशु एना बच्छी पर्मियाबिलिटी श travelled होतु ना मेचि यहाँ छेए घ्ग्रेंज होता होतना म्हालएक्षान डिस्ट्रिबिटीघ्रम सेब्लिटीynnावन गसाइक्षानस भी मेचल दर्मियाग्रAm्ड एक्षेशन ग्यावाँ स्थे दिस्ट्रेंगत्षान एक सब्लेटेश्य आ हीएक स्थेव च्शेव एक रा आपने कहा बढ़े सीव लेंगते ऊपर तेमा सोइल नाके जे ऑने सीविंग करिये जे अन्य जो ये जे केटली सोइल रिटेंट थाई केटली सोइल पास्त थाई ओके मित्रो बट सीम एनालीसिस एक फाइन ग्रेंड सोयल माटाई अपलीकेबल ना थी एन्नु रिजन्स हो जे आपड़ी जो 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 मिनिमॉम साइज नी सीव आवेलेबल छे एच छे 75 माइक्रोल नी ओके मित्रो अन्न आपने फाइन ग्रेंड सोयल स्टाट क्या थी दाएज जो तमाले फाइन ग्रेंड सोयल नूं करू वह जो सेडिमेंडेशन एनालसिस में तर यूज करवे पड़े एना माटे सीव एनालसिस पॉसीबल ना थी तो मित्रो यार राग्डियो सीव एनालसिस फक्त कोर्स ग्रेंड सोयल माटे छे एटले के जैनी साइज 75 माइक्रो ती कारां के फाइन ग्रेंट सोयल माटे सीव अवलेबल ना थी ऊके मित्रों अवे आपने जो यह सीव एनालसिस सीव एनालसिस मा क्यों जे आपने सू करेंगें मतब अलग-अलग साइज दिस सीव लाइज एँमा स्वाइल ना किया अन्य पछे नूँ सीविंग करें पचिस अलग लग साइज ने अपने सीव लेए जे 4.75, 2.36, 0.075 लास्ट सीव जे मैं अमनाद कीदू, 0.075 एम ये मिनीमम सीव साइज जे अब अब आपने सुझोएश्यों एमा कि केटलू वेट रिटेन थे अलग लग सीव पर केटलू रिटेन थे वेट रिटेन थे हमारे वेट रिटेग परसंटेज जो ये जे परसंटेज कहीं जे मरसे डबली वण by total weight of the soil जे आपने लिजूतू एल लेके W1 by W इंटु 100% आना जे मना परसंटेज मरसे ए जिदे आमा कहीं जे मरसे बन्हों परिषु एपड़ी टूटल ल्यट्स वे लिजिवी टूटल वेट्सी आपड़े लीज़ू तुग लू एक वो कि सब्सक्राइब मारे थोक है परसंटेज केमिलिटिव इते आणम नी तो डवल्यान पर संटेज जाओ से बट आणम दे डवल्यो डूपरसंटेज प परसंटेज रिटेंड होए, और मारे परसंटेज फाइनल जोता होए, तो 100- थाये की नहीं? 100- परसंटेज रिटेंड is known as परसंटेज फाइनल और नोट, कांगे आपादे बदा ने कहा बजे, फाइनल प्लस रिटेंड is equal to total ना? so if final I want to find the final is equal to 100 minus retail or not so 100 minus this percentage will be equal to final okay how we throw example that is supposed to know okay I know 60 percent pasta 60 percent pasta 30 percent pasta again another percentage find as it I am an example that is 10 percent pasta so energy microbial naam of Egypt run important now to be 60 be 30 and the detail about you used on other it like how we don't get a board this is clear that you basically need to be 60 be 30 to be 60 less over this is to be able to be 60 to be some energy besides just you mean I am going to be some of the size check for concept by to be 68 left is 60 percent 60 percent of the particle or you can say that 60 percent of the total weight of the particle are finer than this size love this is to be some of the size check and another the particle 60 percent particle final jayla and other than Anna is with any 30 so 30 percent of the particles are finer than this size we thought we need this is a boy a little guy is like a d-60 d-30 d-30 people do such a size size of the particle another size of the same can be just I see which you provide is part of the size of the center इतले दीने इतले सूंहां है का मितलो दीटेंट इतले के 10% of the particles are finer than that size दीटेंट नी जे sizes कलगे मितलो और आधिका मितलो और सिगॉस भी याद लाहिए बिटेंट नीचे गया हुँ कैसे इफेक्टिव साइज अप्ट पार्टिकल तो एनसु क्या है डीटेल तो ए रिते डेटा देवाना बराबर वित्रों री परची और आपट यह परी परेजर चेंगे इम हने खबर पड़ ga कि तमी करने इस ग्रीचेंट आपकेंगे पार्टिकल ने की विघ्ताइब ड्यॐ अजेंयल की पार्टिकल पीट गयाइंग साइज तो इन परिकल्स थी साइज नी रेंज गीटली चे, इस CU नी मेल यू पर थी कपाँ पर से, तो इक तो या कर जो, what it represents, CU represents the range of the particle size and what is the equation for CU, that is d60 by d10, now coefficient of curvature, that is known as CC, the coefficient of curvature शुरे परिशंट करे चे, it represents the average size of the particle, so remember this also, for exam that is very very most important, what CC represents, CC represents the average size of the particle, average size ने लेकि मित्रो, जे तम्हें आखी soil लीती चे, ये soil माँ particle नी size आप लाग लाग चे, पर नमाने यह हूँ क्यो हूँ है, कि average size of the particle नी आख लीचे, तो ये तमने के ना पर थी कावा पर से, CC उपरती, so CC represents the average size of the particle, now what is the equation for CC, D30 square by D60 into D10, so remember this equation also, and what is it represent, that also you have to remember, बराबर जे मित्रो, मित्रो, grain size distribution माँ आपड़े जोयू, के sieve analysis एक coarse grain soil माटे यूस थाए जे, अने आपड़े एमाँ जोयू के C, U, C, C, सूचे, coefficient of uniformity, अने coefficient of curvature, तो मित्रो, एनी value पर थी, आपड़े जोये, grain size distribution काओ, grain size distribution काओ सूचे, एक काओ, percentage finer versus log of the size of the particle, means log scale उपर चे आप ग्राफ, percentage finer versus log of size of the particle, तो मित्रो जो, एनी तमने त्रॉन ग्राफ देखाए जे, ओके, तो आज ये red ग्राफ चे, के जे inclined बन जाये जे, एमाँ जो मित्रो, 0.001 थी, 1 सुधी या 10 सुधी नी range कावर था चे, ये तमने यूँ कई सो कहो के, large range of the particle चे, particle नी range, particle size नी range, बहुँ large चे, तो मित्रो एनने आपड़े कहीजिए, well graded particle, और you can say that, well graded soil, के ये वेल graded मित्रो, ये पार्टिकल नी size नी, gradation एक्दम सरस्य चे, बदी size ना particle चे, ये एनन थी फवाइदो के जो मोटा particle चे, येन थी नाना, ये ले जो बदी size ना particle हसे, आ मित्रो, वाइड ratio पहुँ उचह हो तो से, के मोटा particle, बज़ होच उत यो, सोइल परड़ाइटा से उनाःटा से भी स्क्राइप जो नहीं एक ग्री करेंग FL च्वेरीच, परेंग चाहिंझे, यह लिए के बदी साइज ना पार्टिकल और मोस्ट प्रेजन छे एना बची मीत्रों आपड़े चोगी है यूनिफॉर्मली ग्रेडेड इडिट लेशू के ए सॉयल मां अब्शुलेटली कोई अपटिक्लर साइज ना पार्टिकल प्रेजन छे एले क्यों हो चेके बहु उची रेंज ना पार्टिकल से तपने एक पंपांच एमीच वनपायए पाटिकल बहुत बादा रहे चए वीजी मत्र ना पार्टिकल भूँ ओचा अज़े ले को पाटिकलर एक रेंज उपर एक फोकस था उचे लेके सॉयल मां पार्टिकल नी साइज नी रेंज बहुँ होची छे तो अने शुके मां मित्रों युनिफर्मली ग्रेडेड पाचिया ती जो ग्राप जे मित्रों तमने देखा चे ब्लैक कलर नो एसो जे गैप ग्रेडेड गैप ग्रेड छे नहीं इतले हमाँ गैप छ एक पार्टिकल नी साइज मां गैप छे आघली प्ली साइज मां पार्टिकल छे निहीं पहचीप पाच्चू वैलगर्डेशन जी उस्टार्ट था तो इतले नाम हमाईनव जे मित्रों गैप ग्रीडेड बडाभर मित्रों हमाहे आपने जो सिबन नेटी नेट्य अपर ग्राफच बनें अपने सी इूनी वैल्यू पर रिeszॉ जानौं हो है कि आपने व्य्कु फूनी ग्रेड यू ग्रेड़ ची एकलि सांव वदार हे यूनीफोर्म दो हुझे coefficient of uniformity पाची मित्रों जो सी यू वेल्यू ग्रेटर देन 4 अने CC नी वेल्यू 1-2-3 नी वच्चे होए यह जो बनने condition satisfied थाए तो यह soil ने के वाई well graded gravel वित्रों याद रख जो well graded gravel बराबर्चे अने जो सी यू नी वेल्यू ग्रेटर देन 6 अने CC नी वेल्यू 1-2-3 नी वच्चे होए तो यह soil ने के वाई well graded send मित्रों जो बनने condition satisfied थावी जरूरी छे जो कोई भी एक satisfy थासे तो नहीं चाले बराबर्चे हवे मित्रों uniformly graded अने gap graded माटे एक common नाम आप यू छे आपड़े एनने कहिए चे आपड़े poorly graded soil uniformly graded अने gap graded ये बनने माटे आपड़े common नाम आप यू चे ते नाम सुचे मित्रों poorly graded soil बराबाब चे तो अवे आपड़े जोड़े बे टाइप था है इन जनरल आइदर वैल ग्रेड़े एदर पूल ली माँ बे टाइप चे यूनिफर्म ली गेप ग्रेड़े बन आपड़े पूले ग्रेड़े रच कही सुचे कांगी ए टाइप नी आपड़े जनरली यूस करता नती तो कंस्रक्शन माटे कही सोईल वदा रही उसता है मित्रों वैल ग्रेड़ेड़े शोल याद राग जो क्यांगी यमाँ वोईड रिशो ओच हो चे एमें तमने डिसकस करूँचे हावे मित्रों आपड़े जोई है relative density relative density अतवा इनू विजू नाम चे density index relative density अतवा density index है न मटे यूस था है जे मित्रों तो ये आपने शो बतावाचे soil ने denseness बतावाचे जो मित्रों id represents the denseness of the soil एटले सू के जो id नी value अतवा तो relative density नी value जटली वदा रहे एटली soil वदा रहे E minimum एले कि maximum void ratio minus natural condition no void ratio divided by maximum void ratio minus minimum void ratio हाजो मित्रों maximum void ratio एटले सू void ratio of a soil in a loose state कानगे आपने कबर छे अपरे discuss करे उचे आगना lecture मा के E match एटले सू maximum void ratio है मित्रों maximum void ratio क्या रहे हो है जारे soil loose state मा हो है same thing minimum void ratio एटले जारे soil densest state मा हो है अने E एटले सू void ratio of the soil in in situ condition बरामर छे मित्रों हवे जो मित्रों अपने एखबर जे के gamma d अने void ratio बने inversely proportional चाले exactly mathematically inversely नहीं पर कही रहे है कि void ratio वदा रहे हो है तो dry density वोच हो है जो dry density वदा रहे हो तो void ratio ओच हो है तो मित्रों age लिते तमें जो है यहाँ equation ने मारे gamma d ना फुम्मा लखू है तो कही रिते लखाए एक तो inversely proportional प्लस जैरा हिया maximum होई तेरे minimum धायने काहिए तो आपने खबर जे के maximum void ratio होए तो gamma d यह वक्ते के भी होई minimum होई और पाचू relation inversely जे सो वन अपन गामा डी minimum काहिए इमेक्स चे एचे तो तो वन अपन गामा डी आउसे नेचरल कंडिशन अठों इंसीच्शू कंडिशन पचे हिया Emax चे तो 1.5 gamma d minimum minus E minimum चे तो 1.9 gamma d maximum तो मित्रो आएएख्वेशन भी ध्यान मा राख जो और आएख्वेशन भी ध्यान मा राख जो तो e max और e minimum नी वच्चे होए तो जो तो मैं यह एक तो e max मुखो तो e max minus e max यह लेके 0 और जो आपड़े e minimum मुख किये तो e max minus e minimum upon e max minus e minimum यह लेके 100% तो id नी value either 0 होए either 100 होए either 100 होए either यह बने नी वच्चे होए तो होए मित्रो id नी अलग-अलग value माटे types of soil यह लेके soil ना अपड़े अलग-अलग नाम आपया छे मैं तम ने कीदो दूख के id से ना माटे यूसता है जे री प्रेजनस तर डेंसनेस अब दा जोई जेवी नी value वच्छे जेम जेम id नी value वच्छे mdance days of the soil वच्छे जो मित्रो जो id नी value 0 थी 15 नी वच्चे होए तो यह soil ने क्या है very loose soil कांकि id बहुँ वह चीछे जो 15 थी 35 निवच्चे होए तो यहने loose soil के वाए जो 35 थी 65 निवच्चे होए तो यहने medium soil के वाए जो 65 थी 85 निवच्चे होए तो यहने dense soil के वाए अन्हें जो greater than 85 होए तो यहने कई soil के वाए मित्रो very dense soil तो मित्रो आ रेंज कुबज अगत्या नीचे GPSC examination माठे तो याद रग जो के कई रेंज मा soil कई रिते भी है उकरे छे हाँ मित्रो स्टेटमेंट बहुँ इंपोर्डन जे grain size distribution मा जे अपने sieve analysis यूज करिये जे so sieve analysis अनने relative density ए बनने coarse grain soil माठे जे applicable छे मित्रो स्टेटमेंट चे grain size distribution काव आज आपने ड्रोब करेंचे grain size distribution काव आज काव खाली sieve analysis माच possible छे sedimentation analysis माच possible ना थी एटले आने आपने grain size distribution काव कहिए छे grain size distribution काव अनने relative density ए मेइनली coarse grain soil माटे एप्लीकेबल छे मित्रो बहुँ इंपोर्डन स्टेटमेंट छे अननी coarse grain soil एटले एनों base example काव ग्रेवल अनने sand बराबर मित्रो